जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका चैनल Tagda Fauji पे। दोस्तों आज इस वीडियो पे हम लोग बात करेंगे SSC GD constable में जो physical test लिया जाता है उस विषय में हम लोग इस वीडियो पे बात करेंगे। तो वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, वीडियो को प्लीज़ लाइक कीजिएगा, चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिएगा। आइए आगे बढ़ते हैं। physical test कब होगा? अभी देखिए, अभी physical test होगा आपका कंप्यूटर बेस्ड एग्जामिनेशन में यदि आप पास हो जाते हो, उसमें मेरिट में यदि आपका नाम रहता है तो आपको मौका दिया जाता है physical test के लिए एडमिट कार्ड डाउनलोड करने के लिए। आप लोग क्या करेंगे, जब भी आपका रिजल्ट आ जाएगा सीबीई एग्ज़ाम का, तब कुछ दिन बाद एसएससी के ऑफिशियल वेबसाइट में जो है आपका physical test का एडमिट कार्ड अपलोड हो जाएगा। उधर से आप लोग एडमिट कार्ड डाउनलोड कर लीजिएगा। जब एडमिट कार्ड डाउनलोड कर लेंगे, एडमिट कार्ड में पूरा लिखा रहेगा कि किस डेट को कहाँ कौन सा कैंप में जो है आपका physical test होगा। तो उस डेट को आप लोग चले जाइएगा आपका उस कैंप में जहाँ आपका physical test होगा। मेरे बारे में क्या हुआ था, मेरे मामले में मेरा physical test हुआ था लगभग 100 या 150 किलोमीटर दूर एक कैंप में मेरा physical test हुआ था मेरे घर से। तो मैं क्या किया, मेरा गांव में एक दूसरा एक लड़का था, उसका भी physical test same date में और सेम प्लेस में होने वाला था। तो हम दोनों मिलके बात बूत करके हम दोनों क्या किया, एक दिन पहले ट्रेन से चले गए थे उस कैंप के एरिया के पास, ठीक है, सौ डेढ़ सौ किलोमीटर उस दूर उस जगह पर चले गए। और उधर जाके बहुत लोगों को देखा, बहुत सारे लड़के जो है एक दिन पहले ही आ गए मेरे जैसे, ठीक है। तो उधर जाके लड़कों से बात किया कि हाँ आपका टेस्ट कब है, सब बोल रहे कि हमारा अगले दिन है, ठीक है। कोई कोई लड़का का उसी डेट को चल रहा था, मतलब डेली जो है डेली physical test चल रहा था, ठीक है, 200-500 करके जो है physical test चल रहा था उस कैंप में। तो उस डेट को भी physical test था, ठीक है। तो हम लोग क्या किया, उस कैंप के नज़दीक गया, जाके जो है हम लोग बात किया कैंप के सेंट्री से, बोला हाँ अगले दिन भी physical test होगा। फिर हम लोग बोला हमारा भी कल physical test है तो क्या करें, बोला आज तो नहीं एंट्री करेगा, आप लोग कहीं रह जाओ, ठीक है। तो हम लोग क्या किया, जो नज़दीक एक गांव था, ठीक है, उस गांव में घर था, तो हर एक घर में पाँच पाँच दस दस लड़के जो है एक साथ रहने के लिए ठान लिया, ठीक है। तो हम लोग भी जिस घर पे रुका था उधर हम लोग टोटल 7 लड़के थे, ठीक है। तो हम लोग क्या किया, रात को उन्हीं के घर सोने के लिए गया और बोला वो लोग कि सौ सौ रुपये देना पड़ेगा। तो ठीक है भाई, सौ सौ रुपये क्या आते जाते हैं। तो हम लोग क्या किया, सब मिलके सौ सौ रुपये दिया और हर एक घर पे जो है, हर एक घर पे सौ सौ रुपये देना पड़ता है, ठीक है। और बोला कि खाना भी खिलाएगा रात को, तो ठीक है, सभी मान गए। सौ सौ रुपये क्या है, यदि नौकरी मिल गया तो चालीस पचास हज़ार सैलरी कमाएंगे, सौ रुपये में क्या रखा है एक रात के लिए। तो डिसाइड कर लिया कि हम लोग जो है एक घर पे रुकेंगे। तो उस घर पे गया हम लोग, जाके हम लोग पूरा बैग वैग रख के थोड़ा बहुत फ्रेश हुआ। शाम के टाइम लगभग सात आठ बज गया। तो उन लोगों के घर पे खाना वाना पकाया, वो लोग ही खुद पकाया, मछली चावल बनाया। तो हम लोग खाना वाना खा के रात को आराम से सो गया था। अभी इससे पहले क्या हुआ था, शाम को जो है हम लोग थोड़ा कैंप के नज़दीक गया था। कैंप के नज़दीक जाके सेंट्री से बोल के हम लोग एक बार कैंप को घूम भी लिया था और बहुत सारे लड़के जो है अंदर जा रहा था, सेंट्री पास दे रहा था, क्योंकि हम लोगों को देखना था कि कहाँ पर दोहराएगा हम लोगों को, ठीक है, कहाँ पर क्या होगा। तो हम लोग क्या किया, बहुत सारे लड़कों को जो है जाने के लिए दे दिया और हम लोग एक दिन पहले ही उधर शाम के टाइम एक बार थोड़ा घूम फिर के आ गए थे। फिर रात को हम लोग सोया खाना वाना खा के। फिर रात को तीन बजे जागा, तीन बजे जाके फ्रेश फ्रेश होके एकदम पूरा तैयार वैयार होके अपना डॉक्यूमेंट्स वगैरह सब लेके पूरा जूता वूता लगा के मैं हम लोग गया। मेरे साथ वाला जो लड़का था हम दोनों गया उधर कैंप के सामने। कैंप मान लीजिए गांव से 200 मीटर दूर था, ठीक है, एक 200 मीटर दूर था। तो जाके देखा गेट पे लगभग 250 लड़के जो है लाइन लगा के रखे ऑलरेडी अंधेरे में, वो भी सुबह भी नहीं हुआ था, ठीक है। तो ढाई सौ लड़के के बाद हमारा नंबर है। तो हम लोग क्या किया, ठीक है, तो ढाई सौ लड़का के बाद ही हमारा नंबर आया था, ठीक है। तो हम लोग क्या किया, चोरी छुप के चोरी छुप के बात बूत करके के अंधेरे में थोड़ा बहुत आगे चला आया था, लगभग सौ लड़कों के आगे चला आया था, ऐसे ऐसे करके। मतलब कोई इधर जा रहा है, कोई पेशाब करने जा रहा है, कोई बाहर लाइन के बाहर ऐसे ही बैठा हुआ है, फ़ोन पे बात कर रहे हैं। तो हम लोग क्या किया, थोड़ा थोड़ा आगे बढ़ते गए और लगभग सौ लड़कों के बाद बढ़ा। अभी कैंप के गेट के पास गया, उधर क्या हो रहा था एंट्री के समय, उधर हम लोगों से डॉक्यूमेंट्स देख रहा था, एडमिट कार्ड, जो फिजिकल का एडमिट कार्ड वो दिखाना पड़ रहा है, ठीक है, और जो मैट्रिक का एडमिट कार्ड है, एडमिट कार्ड है वो दिखाना पड़ रहा है, क्योंकि डेट ऑफ बर्थ, नाम वगैरह और जो फिजिकल का एडमिट कार्ड है उसमें मैचिंग करा रहा है, ठीक है। तो जब ये सब दिखाया, हम लोग, मेरा टर्न आया सेकंड शिफ्ट में, हर एक शिफ्ट में हम लोग को पचास पचास लड़का लड़का को दोहराया था, ठीक है। हर एक सेंटर में अलग अलग होगा, किसी सेंटर में एक साथ सौ दो सौ दोहरा देता है, लेकिन मेरे सेंटर में पचास पचास करके लड़का को दोहराता था, ठीक है। तो हम लोग उधर एडमिट कार्ड दिखा के एंट्री किया, ठीक है। तो एंट्री करा के और एक बार जो एक टेंट लगा हुआ था, उस टेंट पे उधर हमारा फिज़िकल का एडमिट कार्ड देखा, मैट्रिक का एडमिट कार्ड देखा, फ़ोटो वगैरह ये देखा और हाइट वगैरह नापा, ठीक है। तो उधर हाइट वगैरह और डॉक्यूमेंटेशन होने के बाद ऐसे करके पचास लड़कों को आगे बढ़ाया और रास्ते के एक जगह पर खड़ा किया और उधर जाके बोला, एक उस्ताद था, उस्ताद ने बोला कि इधर से आप लोगों का रनिंग शुरू होगा, चौबीस मिनट में पाँच किलोमीटर ख़त्म करना है, ढाई किलोमीटर जाना है, एक स्कूल पड़ेगा, उधर उस स्कूल पे टेबल बिछा हुआ रहेगा, टेबल पे कैरम बोर्ड का गो, गोटी है, उस गोटी को लाना है, ठीक है। ढाई किलोमीटर जाना है, फिर ढाई ढाई किलोमीटर वापस आना है। और बोला गया है कि रोड के बगल में जगह जगह असम राइफल के सेंट्री खड़ा रहेगा आपको रोड को डायरेक्शन देने के लिए, और आगे एक बाइक चलेगा वीडियो कैमरा बनाने के लिए, ठीक है। हम लोग पचास लड़का जो है खड़े हो गए और विसल मार दिया दौड़ने के लिए, पूरा रनिंग शुरू किया। मैं भी अपने ग्रुप में दौड़ते दौड़ते रहा, दौड़ते रहा। मैं क्या किया, बेल्ट का जूता जो है, बेल्ट सिस्टम जूता, वो पहन के गया था, शूज़ नहीं था मेरे पास, ठीक है। तो कोई कोई खाली पैर भी दौड़ा, ठीक है। तो मैं एक्चुअली बेल्ट का जूता लगाया था, तो मैं दौड़ने लगा। दौड़ते दौड़ते उधर ढाई किलोमीटर कंप्लीट करके देखा कि हाँ एक स्कूल है, उधर बहुत सारे कैरम बोर्ड का गोटी लगा हुआ है टेबल में, और उधर असम राइफल का सेंट्री भी है, और जगह जगह सेंट्री खड़ा हुआ है लाठी लेके, बंदूक लेके अपना, बोल रहे हैं कि दौड़ो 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 और इतने मिनट है दौड़ते रहो, शाबाश शाबाश करके शाबाशी दे रहे हैं। हम लोग भी हौसला मिल रहा है और दौड़ रहा हूँ। उधर जाके एक कैरम बोर्ड का गोटी लिया, लेके पॉकेट में लेके दौड़ रहा हूँ, दौड़ रहा हूँ। मेरा कंडीशन ऐसा हो गया कि मेरा लास्ट में भी कुछ लड़के हैं, फर्स्ट में भी कुछ लड़के हैं, मैं बीच में अकेला दौड़ रहा हूँ। फिर मैं क्या किया, दौड़ता रहा दौड़ता रहा। मन ऐसा कर रहा है कि देखो इस रनिंग के बाद मेरा नौकरी हो जाएगा। मेरा दिमाग में यही चल रहा है कि ये यदि रनिंग कंप्लीट कर लिया, क्योंकि एसएससी में क्या होता है, सिर्फ और सिर्फ रनिंग पाँच किलोमीटर का चौबीस मिनट पे कंप्लीट करना है। मेरा लक्ष्य यही था और मन में यही चल रहा है कि ये यदि रनिंग कंप्लीट कर लेता हूँ, मेरा तो नौकरी पक्का भाई। ऐसे दिमाग में लेके दौड़ रहा हूँ, दौड़ रहा हूँ, दौड़ रहा हूँ, दौड़ते दौड़ते जो है मेरा पैर के नीचे जो कट गया है, बेल का जूता लगते लगते कट गया है। और मेरा दिमाग में यही है, बस पाँच किलोमीटर कंप्लीट करके ही मेरा सैलरी पक्का है चालीस पचास हज़ार, बस ये दिमाग में लेके दौड़ रहा हूँ। लेकिन बीच बीच में ये भी मन में आ रहा है कि यार अभी छोड़ दूँ दौड़ना और साइड में कहीं गिर जाऊँ, कोई तालाब तालाब में गिर जाऊँ, इतना गर्मी, इतना पसीना पसीना हो रहा है, लेकिन क्या करूँ, नौकरी के लिए दौड़ रहा हूँ, दौड़ रहा हूँ, वर्दी लगाना है। फिर दौड़ते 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 लास्ट तक जो है मंजिल आ रहा था, नज़दीक देख रहे हो कि हाँ रस्सी लगा हुआ है और लड़के लोग पास हो रहे हो रहे हैं, ठीक है। मेरा लगभग लगा है इक्कीस मिनट लग गया है, ठीक है, चौबीस मिनट मेरा इक्कीस मिनट लग गए हैं। और दौड़ते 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 फाइनली कंप्लीट कर लिया। उधर जाके पूरा एकदम अंधेरा अंधेरा हो गया था, मेरा पूरा सुन्न हो गया था। मैं क्या किया, एक पोल में जो टेंट होता है ना, टेंट का पोल में ऐसे खड़ा होके थोड़ा सिर को लगा रहा था और ठंडा लग रहा था, इतना आराम लग रहा था। लेकिन बीच में एक असम राइफल का सेंट्री बोला, ए लड़के इधर छोड़ इसको, नहीं तो गिर जाएगा टेंट। मैं अचानक से छोड़ दिया इसको। फिर छोड़ने के बाद हम लोग जो जो पास हो गया था अलग से ले गया था। मैं देखा क्या, मेरे गाँव से जो एक लड़का गया था मेरे साथ में, वो लड़का फेल हो गया। मेरे को बहुत दुख लगा कि हम दोनों एक साथ आया, लेकिन वो फेल हो गया। ठीक है, अभी क्या करे? वो बोला कि ठीक है तू आगे जा, मैं इधर रुकता हूँ। मेरा साथ वाला जो गया था, ठीक है, हम लोग जो जो पास हुआ था उन लोगों को अलग एक जगह पे ले गया, टेंट पे ले गया। उस टेंट पे जो टेंट बना हुआ था उधर हम लोगों को चेस्ट मेज़रमेंट किया, ठीक है, इसके बाद वेट मेज़रमेंट किया। तो चेस्ट मेज़रमेंट से पहले आसाम राइफल के सेंट्री जो बोल रहा है कि पुशअप मारो, पुशअप मारो, ठीक है। तो हम लोग भी क्या किया, बीस तीस पुशअप ऐसे मारते रहा और अपना एक एक करके नंबर आते रहा और छाती माप रहा था और फुला के इसके बाद भी एक्सपेंशन करके भी माप रहा था, फिर वज़न माप रहा था, फिर हम लोग को एक जगह पर बैठाया, ठीक है। आप लोग का भी ऐसा ही होगा, मैं अपना शेयर कर रहा हूँ बस, ठीक है, कैसा कैसा हुआ मेरा physical test. फिर हम लोग को जब चेस्ट मेज़रमेंट और वेट मेज़रमेंट हो गया था, फिर हम लोग को एक जगह पर बैठाया प्लास्टिक के चेयर पर, बहुत सारे लड़के जो बैठा हुआ है और एक एक करके बुला रहे हैं कंप्यूटर के सामने। लगभग पाँच या दस कंप्यूटर होगा, इतना याद नहीं है आज से कितना साल हो गया, तो दस कंप्यूटर होगा, अलग अलग कंप्यूटर में एक एक करके असम राइफल के जो है बंदा बैठा हुआ है और ये लोग हम लोगों से एक एक लड़का को उधर जाके बुला रहा है और उधर एक चेयर है और साथ में वो कंप्यूटर सामने एक बंदा तो है ही। फिर वो हम लोग को बोलते गए और डॉक्यूमेंट्स हम लोग दिखाते गए कि नाम क्या है, पापा का नाम क्या है, एड्रेस, डेट ऑफ बर्थ, ठीक है, अंगूठा का छाप, पूरा पूरा जो है डिटेल्स हम लोग से भराया कंप्यूटर से, ठीक है, पूरा लगभग इधर लगभग मेरा रनिंग शुरू हुआ था, मैं बता देता हूँ, सुबह छः बजे, ठीक है, सुबह छः बजे रनिंग शुरू हो गया था, साढ़े छः बजे रनिंग कंप्लीट हो गया, फिर आधा घंटा एक घंटा लगा मेज़रमेंट करते करते सात आठ बज गए ऐसे करके। फिर उधर जब गया बैठने के लिए जहाँ पर हमारा डॉक्यूमेंटेशन हो रहा था, कंप्यूटर टाइपिंग हो रहा था, मतलब फिलअप हो रहा था, उधर से निकलते निकलते बारह बज गया, दोपहर बारह बज गया, ठीक है। तो इसके बाद हम लोगों को एक एक करके पूरा फिलअप कराया। वो लोग बोलते गए कि हाँ नाम का स्पेलिंग देख लो, डेट ऑफ बर्थ देख लो, पूरा एकदम डिटेल्स तैयार करके प्रिंट आउट लेके कहाँ कहाँ से इधर उधर से साइन वाइन करा वरा के वो लोग ही कराया, ठीक है। हम लोग बस उस चेयर पे बैठे थे, ठीक है। फिर बारह बजे एक एक करके फॉर्म दे रहा था हम लोगों को, एक एक करके फॉर्म दे रहा था, ठीक है। उस फॉर्म में पूरा हमारा डिटेल्स रहा, ठीक है। बोला गया है उधर से जहाँ पर physical test हुआ था उस कैंप से, यदि आप लोगों का, ठीक है, एडमिट कार्ड नहीं आता है रिटर्न टेस्ट का, मेरे टाइम में क्या होता, पहले physical test हो गया था, इसके बाद मेरे मतलब रिटर्न टेस्ट, इसके बाद मेडिकल। उस समय ऐसा ही हुआ था, पहले फिजिकल, इसके बाद रिटर्न टेस्ट, इसके बाद मेडिकल। अभी क्या होता है, अभी कुछ साल से चल रहा है, पहले रिटर्न टेस्ट मतलब सीबीई, इसके बाद physical test, इसके बाद जो है मेडिकल टेस्ट। फिर physical test जब कंप्लीट हुआ, उधर से कागज़ दिया, फिर बोला गया है कि ये जो कागज़ है वो रखना है, यदि आपका एडमिट कार्ड नहीं भी आता है तो इस कागज़ को दिखा के आप एग्ज़ाम देख सकते हो, ठीक है, इसमें आपका रोल नंबर वगैरह है। फिर उधर से निकला, निकल के देखा, कैंप के बाहर आके देखा, वो जो मेरा दोस्त है गेट के बाहर अभी तक बैठा हुआ था, बारह बजे तक, कुछ खाया भी नहीं वो, मैं भी कुछ खाया नहीं था। मैं तो देख के पूरा आश्चर्यचकित हो गया कि मेरे लिए इतना देर तक बैठा हुआ है वो मेरा दोस्त। फिर मैं बोला मैं तो पास हो गया, वो कंग्रेचुलेशन बताया कि ठीक है अच्छा हुआ, चलो चलते हैं अभी कुछ खा लेते हैं, फिर घर रवाना होते हैं। फिर हम लोग खाने गया, मार्केट में गया, ठीक है, मार्केट में जाके खाना खाते खाते मेरे पापा को फ़ोन किया, ठीक है, कॉल करके बताया कि पापा मैं फिज़िकल में जो है सिलेक्ट हो गया हूँ, अभी ट्रेन पकड़ के घर आ जाऊँगा। इसके बाद जो है हम लोग ट्रेन पकड़ के बड़ा घर आ गया। तो ऐसा ही रहेगा आप लोगों का भी physical test ऐसा ही रहेगा। जब रिटन टेस्ट आपका हो जाएगा तब physical test के लिए आपका एडमिट कार्ड आ जाएगा, उस एडमिट कार्ड के हिसाब से आप उस डेट पे आप जाइएगा, जाके जो है आप क्या करेंगे, यदि आपका नज़दीक रहता है physical test का जो वेन्यू आपका नज़दीक रहता है तो आप क्या करे, करेगा, थोड़ा अर्ली मॉर्निंग को ही चले जाइएगा, ठीक है। सुबह सुबह रनिंग करने से क्या है, बहुत फ़ायदा मिलता है। आप यदि सुबह आठ बजे नौ बजे रनिंग करेंगे तो उस समय धूप आ जाता है, बहुत मेहनत लगता है उस समय। तो आप क्या करेंगे, एक दिन पहले नहीं तो रात को ही चले जाइएगा, ठीक है। अभी तो देखते हो लड़के लोग, मैं देख रहा था मेरे गांव से जो जाता है वो लोग रात को दो बजे तीन बजे ही उस वेन्यू में चला जाता है, ठीक है, क्योंकि अलग-अलग कैंप में physical test होता है। मेरा बहुत दूर हो गया था इसलिए मैं एक दिन पहले चला गया था। आप लोग ऐसा मत कीजिए, आपका हिसाब से देख लीजिएगा, लेकिन कोशिश कीजिएगा कि आपका नंबर जो है बहुत पहले पहले लग जाए, सुबह सुबह लग जाए। सुबह सुबह दौड़ने से एकदम आसानी होता है क्योंकि इतना थकान महसूस नहीं होता है और धूप भी ज़्यादा नहीं रहता है, ठीक है। तो वीडियो को यदि अच्छा लगता है वीडियो को प्लीज़ लाइक कीजिएगा, चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिएगा और आगे बताऊंगा कैसे जो है रिटन टेस्ट हुआ था, ठीक है, मेरा मेरा कहानी बताऊंगा, ठीक है, मेरा एक्सपीरियंस बताऊंगा, ठीक है। वीडियो को प्लीज़ लाइक कीजिएगा, प्लीज़ वीडियो को शेयर कीजिएगा, चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिएगा। तब तक के लिए जय हिंद दोस्तों।